बेसन वाली खट्टी और तीखी हरी मिर्च, जिसके साथ दो रोटी आप एक्स्ट्रा खा जाएँगे। इसमें न तेल ज़्यादा लगता है और ना ही तरह तरह के स्पाइसेस। हमने मिर्च को धो के अच्छे से कपड़े से पोंछ लिया है। मिर्च में हम लंबाई में चीरा लगा देंगे, जिससे इस मिर्च में खट्टा और तीखापन अच्छे से घुस सके। हरी मिर्च खाने का स्वाद तो बढ़ाती ही है, इसमें विटामिन सी की मात्रा इतनी अधिक होती है कि हमें इसे अपने खाने में ज़रूर इंक्लूड करना चाहिए। मिर्च में चीरा लग चुका है। पैन में अब हम डालेंगे दो चम्मच बेसन और उसको हम ड्राई रोस्ट कर लेंगे। बेसन गुलाबी भुन गया है, इसे हम निकाल लेंगे। उसी गरम पैन में डालेंगे थोड़ा सा तेल और उसमें डाल देंगे जीरा। जैसे ही जीरा तड़क जाए उसमें चीरा लगी हुई मिर्च डाल लेंगे और उसको हम उल्टा पुल्टा कर कर थोड़ी देर फ्राई कर देंगे, जिससे वो थोड़ी सॉफ्ट हो जाए। ये मिर्च फ्रेंड्स इतनी झटपट बन जाती हैं कि इसको रोज़ बनाने का मन करता है। मिर्च हमारी अच्छे से फ्राई हो गई हैं। आप इनके ऊपर भुना हुआ बेसन डाल दीजिए और डाल दीजिए इसमें नमक और इनको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। सारा बेसन इस मिर्च के ऊपर अच्छे से कोट हो जाएगा। सौंधी सौंधी बेसन की मज़ेदार खुशबू आ रही है। अब एक नींबू काट के उसका रस इन मिर्च के ऊपर निचोड़ देंगे। अब ये खट्टी खट्टी मिर्च इतनी डिलीशियस बन गई हैं कि अगर आप दो रोटी खाते हैं ना तो चार रोटी खा जाएँगे। थोड़ी देर के लिए मिर्च को ढक दीजिए, जिससे इसकी सारी चीज़ें इसमें मैरिनेट हो जाएँ। अब बस बाहर निकाल लीजिए और खाइए गरम-गरम फुलके के साथ या करारे पराठे के साथ, सभी के साथ वंडरफुल है।